Hello everyone, welcome to my channel Archive Togetherness. Today we will discuss about the plant Liquorice. इसको हिंदी में Mulethi भी कहते हैं। आज हम इस प्लांट के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को Like कर दीजिए और मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए। मैं आपको ऐसे ही फार्मेसी से रिलेटेड वीडियो लेके आती रहती हूँ। तो चलिए आज का प्लांट हम स्टार्ट करते हैं, Liquorice. ठीक है, इसको हिंदी में Mulethi भी बोलते हैं। इसका सिनोनिम्स देख लेते हैं, इसको और किस किस नाम से बोलते हैं। तो इसका नाम होता है Glycyrrhiza होता है, इसको Mulethi भी बोलते हैं, यष्टि भी बोलते हैं, इसको मराठी में ज्येष्ठ मधु भी बोलते हैं। इसका बायोलॉजिकल सोर्स देखते हैं, कहाँ से ये हमको प्लांट ऑब्टेन होता है। तो मेनली ये हमको प्लांट ऑब्टेन होता है, इसका हम कौन सा पार्ट यूज़ करते हैं, तो हम इसका राइप्ड या अनराइप्ड रूट एंड स्टॉलन यूज़ करते हैं। ठीक है, कौन से प्लांट का, Glycyrrhiza, Glycyrrhiza glabra लीन। ठीक है, ये हमारा फैमिली लेगुमिनेसी का प्लांट है Glycyrrhiza glabra, जिस जो कि Liquorice plant का ही बोटानिकल नेम है और हम इसका बहुत सारी मेडिसिन में यूज़ करते हैं। It contains not less than 3% of glycyrrhizinic acid. ठीक है, इसमें जो मेन केमिकल कंस्टिट्यूएंट होता है वो हमारा होता है ग्लाइसिराइजिनिक एसिड, जो कि 3% से कम नहीं प्रेजेंट होना चाहिए। ठीक है, अब आगे देखते हैं, जियोग्राफिकल सोर्स देखते हैं। कमर्शियली इसका सबसे ज़्यादा कल्टीवेशन कलेक्शन कहाँ पे होता है, तो इसका सबसे ज़्यादा होता है स्पेन में होता है, इंग्लैंड में होता है। ठीक है, इसमें कौन-कौन सी इसकी तीन मेन वैरायटीज़ हमको फाउंड होती है। एक ग्लासीराइज, Glycyrrhiza glabra var typica, Spanish variety है हमारी Liquorice की। Glycyrrhiza glabra ग्लैंडलीफेरा, ये हमारी रशियन Liquorice का वैरायटी है। Glycyrrhiza glabra वॉर वायोलेंसी, ये हमारा पर्शियन Liquorice का वैरायटी है। ये हमारी मेन जियोग्राफिकल सोर्सेज, मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड ये हमको इस तीन फाउंड में वैरायटीज़ में पाया जाता है। मेनली इसी फाउंड में हम इसको ऑब्टेन करते हैं। ठीक है, इंडिया में भी इसका कल्टीवेशन होता है, पंजाब साइड ही होता है इसका कल्टीवेशन। अब इसका कल्टीवेशन कलेक्शन देख लेते हैं कि कौन-कौन सी प्रोसेसेस का यूज़ करते हैं, कौन-कौन सी प्रिकॉशंस लेते हैं हम इसके प्लांटेशन के टाइम पे, या कौन-कौन सी हमारी रिक्वायरमेंट होती है, सॉइल कैसी होनी चाहिए, हमारा एटमॉस्फेयर कंडीशन कैसा होना चाहिए। इसकी फेवरेबल कंडीशंस देख लेते हैं कि किस क्लाइमेट में हमारा ये प्लांट ग्रो करता है अच्छे से। ठीक है, तो सबसे, सबसे पहले हम इसका देख लेते हैं कि प्रोपेगेशन हम इसका कैसे करते हैं। तो प्रोपेगेशन के लिए मेनली हम इसके पीसेस ऑफ स्टॉलन का यूज़ करते हैं। देखिए, इसमें जो मेडिसिनल वैल्यू है जिसका हम, जिसका हम कलेक्शन करते हैं वो हमारा स्टॉलन होता है या तो इसका रूट होता है हमारे प्लांट Glycyrrhiza glabra का, ठीक है। तो जब हम इसका प्रोपिगेशन में भी हम इसके स्टॉलन का पीसेस का यूज़ करते हैं। Each piece should have 2 to 3 buds in aerial shoot, ठीक है। इसका एरियल जो हमारा पार्ट होता है, जो जिसका भी हम प्लांटेशन करने के लिए चूज करते हैं, उसमें कि 2 से 3 हमारा बड होनी चाहिए। Plant grow well deep in sandy soil with a manure and fertilization. ये हमारा वेल ग्रो कहाँ पर करता है, किस टाइप की सॉइल में करता है, तो ये हमारी सैंडी सॉइल में अच्छे से ग्रो करता है। Pieces of stolon planted in a March, ठीक है, मार्च के सीजन में इसका हम प्लांटेशन करते हैं at a distance of 2 to 3 metre, ठीक है, इसके 2 से 3 मीटर में हम लोग इसका प्लांटेशन करते हैं, ठीक है। क्रॉप इसके फ्री फ्रॉम वीड्स, ठीक है, इसको वीड से हम जो भी हमारी खरपतवार होती हैं, एक्स्ट्रा जो प्लांट्स उगाते हैं, उसको हम इससे क्या करते हैं, उसको हम निकाल के फेंक देते हैं, उसको हमें फ्री रखना है, इसकी प्रॉपर ग्रोथ की रिक्वायरमेंट है ये हमारी, ठीक है। Root harvested after 3 to 5 years of planting, they are obtain from the plant and dubbing before digging before the fruiting, ठीक है। रूट हार्वेस्टेड आफ्टर, हम क-, देखिए रूट का हार्वेस्टिंग कब करते हैं, तो हम जब प्लांटेशन कर देते हैं उसके 3 से 5 साल के बाद हम इसका <clears throat> हार्वेस्टेड करते हैं, ठीक है। They are obtain from the plant by digging before fruiting, उसमें फ्रूटिंग आने से पहले ही करते हैं हम लोग, ठीक है। Drug is wash with water, जो भी हम लोग कलेक्शन करते हैं उसको फिर हम लोग वॉश कर लेते हैं वाटर के साथ। Large pieces are cut in, cut into the small pieces, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा कलेक्शन होता है तो हमारी लार्ज जो भी स्टॉलिन होती हैं या रूट होती हैं उसको हम लोग कट करके स्मॉल पीसेस में उसको फिर हम सन में ड्राई कर देते हैं। सन ड्राई करने के बाद फिर हम उसको सोल्ड करने के लिए मार्केट में पैकेजिंग के बाद भेज देते हैं। ये हमारा मेनली कल्टीवेशन कलेक्शन का प्रोसेस हो गया। अब हम आगे देखते हैं, इसमें मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं, कैरेक्टर्स, ठीक है। ऑर्गेनोलेप्टिक कैरेक्टर की कैसे ये हमको दिखता है, किस फॉर्म में, इसके एक्सटर्नल फीचर्स क्या-क्या होते हैं। कलर देख लेते हैं सबसे पहले। देखिए ये अनपील्ड या पील्ड दोनों कंडीशन में ही हमको ऑब्टेन होता है, ठीक। अनपील्ड कंडीशन, अगर अनपील्ड ड्रग है हमारा तो येलोइश ब्राउन कलर का या डार्क ब्राउन कलर का इसका एक्सटर्नल पार्ट होगा, आपने Mulethi को देखा भी होगा। और येलोइश कलर का हमारा इंटरनली पार्ट होता है। ऑर्डर इसका स्मेल कैसे होता है, तो इसका स्मेल होता है फेंट या करेक्टरिस्टिक होता है। आपने Mulethi का स्मेल भी स्मेल किया होगा, एकदम कैरेक्टरिस्टिक स्मेल आती है, डिफरेंट स्मेल आती है। टेस्ट उसका स्वीट होता है, आप खा इसको खाने के बाद भी वाटर का जब इंटेक करते हैं तो आपको मीठा लगता है, ठीक है। साइज़ देख लेते हैं तो इसका 20 टू 50 सेंटीमीटर हमारा साइज़ होता है, डायमीटर इसका 2 सेंटीमीटर होता है।
शेप देखते हैं तो शेप जो हमारे अनपील्ड पीसेस का होता है वो मेनली स्ट्रेट ही होता है। अनपील्ड जो हमारी जिसका छिलका नहीं उतारा हुआ होता है वो हमारा स्ट्रेट होता है। फ्रैक्चर्स देख लेते हैं तो फ्रैक्चर में fibrous in a bark and splintery, ठीक है। तो हमारा क्या होता है, फाइब्रस हो, फाइबर्स होते हैं इसके बार्क में जो होता है जिसका हम लोग कलेक्शन करते हैं, इसका जो मोटा बार्क होता है उसमें फाइबर स्ट्रेट्स के फॉर्म में वो होता है, ठीक है। स्मॉल होते हैं, छोटे छोटे से होते हैं, थिन पतले होते हैं, शार्प होते हैं, sharp pieces of wood in a wood, ठीक है। ये हमारे फ्रैक्चर्स हो गए। एक्स्ट्रा फीचर हमारा क्या होता है, unpeeled pieces should present the small but and longitudinal wrinkle. अगर आप हमारे Mulethi को देखेंगे अनपील्ड की हुई, जो हमारा अनपील्ड पोर्शन होता है, पीस होता है, उसमें प्रेजेंस होता है स्मॉल बड, उसमें स्मॉल स्मॉल बड्स प्रेजेंट होती है। और लॉन्गिट्यूडनली सेक्शन अगर आप, आप देखेंगे लॉन्गिट्यूडनली तो उसमें रिंकल्स था उसमें होती हैं, झ-, झुर्रियाँ पड़ी होती हैं, उसमें रिंकल्स होती हैं। ये हमारा एक्स्ट्रा फीचर हो गया मैक्रोस्कोपिक करेक्टर में, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी प्लांट का, आपको ध्यान रखना है colour, odour, taste, size, shape, ठीक है, एक्स्ट्रा फीचर्स। अब हम आगे देखते हैं, ये हमारा उसका ट्रांसवर्स सेक्शन है हमारे Liquorice का प्लांट का, ठीक है। अब मैं इसके कुछ पार्ट्स के बारे में आपको स्पेसिफिक करेक्टर्स के बारे में बता दे रही हूँ। जो हमारा कॉर्क सेल होता है, ठीक है, पॉलीहेड्रल ट्यूबुलर ब्राउनिश कलर का होता है, ठीक है। इसमें हमारी जो कॉर्क सेल होती है पॉलीहेड्रल शेप में होती है, ट्यूबुलर ब्राउनिश कलर की होती हैं, ठीक होती हैं, मोटी होती हैं, लिग्निफाइड होती है, उसमें लिग्निन का डिपोजिशन हो जाता है। Partially lignified fibres in a phloem and xylem, और जो हमारे पार्शियली लिग्निफाइड फाइबर्स जो हमारे पाए जाते हैं वो हमारे जाइलम और फ्लोएम में पाए जाते हैं। Starch and calcium oxalate crystals present in a parenchymatous cells. तो इसकी जो हमारी पैरेन्काइमेटस टिश्यूज होती हैं उसमें हमारे स्टार्च एंड कैल्शियम ऑक्सलेट के क्रिस्टल पाए जाते हैं। देखिए एक्स्ट्रा फीचर होता है हमारे प्लांट का, ठीक है, कि किस किसकी किस पार्ट में हमारे किस चीज़ का डिपोजिशन हो रहा है या किस चीज़ का वहाँ पे सिक्रीशन हो रहा है और वो एक्यूमुलेट हो रहा है, वही मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। अब देख लीजिए इसका दूसरा पॉइंट देखते हैं, तो stolon contains pith with while root do not contain pith. देखिए इसमें एक्स्ट्रा फीचर ये भी है कि जो हमारे स्टॉलन का पार्ट होता है, स्टॉलन पार्ट होता है Liquorice का, ठीक है, उसमें हमारा पिथ पाया जाता है, लेकिन जो हमारा रूट का पार्ट होता है उसमें हमारा पिथ नहीं होता है। Pith and medulla is a tissue in the system of vascular plant, ठीक है, ये हमारे वैस्कुलर प्लांट के सिस्टम में ही पाया जाता है। Pith is composed of soft, अब पिथ में वो किस चीज़ से मिलके बना होता है, तो मिलके बना होता है composed of soft spongy parenchymatous cells ठीक है, which store and transport the nutrients throughout the plant. ठीक है, ये हमारा सॉफ्ट होता है, soft and spongy parenchymatous cell से मिलके बना होता है और किस चीज़ में हेल्प करता है, हमारे हेल्प करता है पूरी प्लांट में न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट करने के लिए throughout the plant cells. Okay, अब हम आगे देखते हैं, केमिकल कंस्टिट्यूएंट देखते हैं। इसमें ऐसे कौन-कौन से केमिकल इंग्रेडिएंट या एक्टिव प्रिंसिपल्स प्रेजेंट होते हैं जिसकी वजह से हम लोग Liquorice plant का एज अ मेडिसिनल यूज में लेते हैं। ठीक है, तो देखते हैं इसमें कौन-कौन सा केमिकल कंस्टिट्यूएंट प्रेजेंट होता है। तो इसका जो मेन केमिकल कंस्टिट्यूएंट होता है वो हमारा होता है ग्लासीराइजिन होता है या ग्लासीराइजिनिक एसिड होता है। ग्लाइसरी, ग्लासीराइजिनिक हो, होता है, ग्लासीराइजिनिक एसिड होता है। ठीक है, मेनली ये ग्लाइकोसाइड है। ठीक है, ग्लाइकोसाइड है तो इसमें हमारा glycone and aglycone both part present होता है। ठीक है, और hydrolysis it yield glycyrrhizinic acid, ठीक है, जो कि हमारा ट्राइटरपिनॉइड होता है। ट्राइटरपिनॉइड का मतलब हो गया हमारे थर्टी कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड हो गया ये। ठीक है, अदर अदर कंस्टिट्यूएंट आर सुक्रोज। ठीक है, अब, अब इसमें और कौन-कौन से कंस्टिट्यूएंट पाए जाते हैं ग्लाइसिराइजिनिक एसिड के अलावा भी, तो हमारे इसमें स्लू-, सु-, सुक्रोज भी पाया जाता है। बिटर प्रिंसिपल्स में अगर हम चले जाएँगे तो हमारे बिटर प्रिंसिपल में हमारा ग्लाइसिर, ग्लासी रामेर-, रामरीन पाया जाता है। ठीक है, रेजिन्स होते हैं, फैट होते हैं, स्पार्जिनिन होता है। ठीक है, it contain flavonoid like a liquiritin and isoliquiritin. आप देख लीजिए इसमें फ्लेवोनाइड कंटेंट्स भी होते हैं। मेन जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है वो हमारा ग्लाइसिराइजिनिक एसिड होते हैं। इसका हाइड्रोलिसिस अगर आप करेंगे तो हमारा दो ए ग्लाइकॉन और ग्लाइकॉन पार्ट में हमारा ये ब्रेक होता है। इसमें बिटर प्रिंसिपल में अगर आप चले जाएँगे तो ग्लाइसिरामेरिन होता है, हमारा रीजन भी होता है, सुक्रोज कंपाउंड भी पाया जाता है। सुक्रोज होने की वजह से हमारा Liquorice स्वीट टेस्ट में अपीयर होता है हमको माउथ में। यूजेस देख लेते हैं। यूजेस इसके बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ढेर सारी इसमें मेडिसिनल वैल्यूज होने की वजह से एज एन एक्सपेक्टोरेंट। अब एक्सपेक्टोरेंट का मतलब क्या होता है? एक्सपेक्टोरेंट का मतलब हमारा होता है कि जब हम हमारे रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट में हमारा म्यूकस जो होता है वो कंसंट्रेट हो जाता है, ठीक है, हमारे रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट को ब्लॉक कर देता है, ठीक है, खराश हो जाता है। तो ये क्या करता है, ये हमारा उसको म्यूकस को डाइल्यूट करके हमारे बॉडी से, हमारे रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट से माउथ के थ्रू बाहर निकाल देता है, माउथ के थ्रू एक्सपेल आउट कर देता है। ये इसका मतलब होता है कि एज एन एक्सपेक्टोरेंट हम यूज करते हैं Liquorice plant का। डिमल्सेंट होता है, ठीक है। डिमल्सेंट में सबसे पहले ये समझ लीजिए, जो हमारी थिन म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, जब उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाता है या किसी की वजह से किसी भी रीज़न से उसमें इरिटेशन कॉज होता है, तो इरिटेशन कॉज होता है तो उसको ये क्या करता है, Liquorice हमारा एज अ डिमल्सेंट एजेंट की तरह हम यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है कि हम जब इसका इंटेक करते हैं तो ये थिन लेयर की फिल्म उस पर कोट कर देता है, ठीक है, म्यूकस मेम्ब्रेन पे। और इससे क्या होता है, जो हमारा माइनर पेन होता है, इरिटेशन होता है, उस पर हमको रिलीफ मिलता है। एज एन डिमल्सेंट हम लोग यूज़ करते हैं। फ्लेवरिंग, अब इसका इतना स्वीट टेस्ट होने की वजह से, करेक्टरिस्टिक फेंट ऑर्डर होने की वजह से as an flavouring agent various हम फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में यूज़ करते हैं। इवन हम इसको मास्क करने के लिए जो हमारी हमारी जो बिटर ड्रग्स होती हैं, हमारी क्विनिन हो गई, ठीक है, ये सारी जो हमारी बिटर टेस्ट होती हैं जो भी हमारे ड्रग का, इसको मास्क करने के लिए, इसके टेस्ट को मास्क करने के लिए एज एन हम लोग फ्लेवरिंग एजेंट का इसका यूज़ करते हैं। इसमें एंटी इंटर इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी होती है, इन्फ्लामेशन जो होता है उसको उससे ये प्रिवेंट करता है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस इस डिसीज में भी हम इसका यूज़ करते हैं। Due to flavonoid content with the anti gastric ulcer, देखिए इसमें इतनी ज़्यादा मेडिसिनल वैल्यूज होती हैं कि जो हमारा एंटी गैस्ट्रिक अल्सर इफेक्ट होता है उसमें भी हम लोग को ये प्रिवेंट करता है, हम लोग जो हम उससे डिसीज से हमको रिलीफ मिलाता है। पेप्टिक अल्सर्स में यूज़ करते हैं, एंटी स्पाज्मोटिक होते हैं। जो भी हमारी मसल्स होती हैं, स्मूथ मसल्स होती हैं, उसमें स्पाज्म ईठन आ जाती है, जो अकड़न आ जाती है, उससे भी फ्लेवोनाइड कंटेंट होने की वजह से उसमें ये हम लोग को रिलीफ दिलाता है। It is an ingredient of liquorice compound powder which is potentiate the effect of senna. जो हमारा सेना का प्लांट होता है, सेना की लीव्स होती हैं, ये Liquorice क्या करता है, इसके पाउडर इंग्रेडिएंट को अगर हम उसमें ऐड करते हैं तो उसको पोटेंशिएट कर देता है, उसकी पोटेंशियल, उसकी पावर को इंक्रीज कर देता है हमारे सेना लीफ की। ये इसके यूजेस हो गए, इसके यूजेस बहुत इंपॉर्टेंट है, अब देख लीजिएगा अच्छे से। मैं आगे दिखाती हूँ आपको। एडल्ट्रेंस देख लेते हैं, सब्स्टिट्यूएंट देखते हैं, ठीक है। एक मंचूरियन Liquorice होता है हमारा Glycyrrhiza यूरेलेंसिस, ठीक है। It is free from sugar, इसमें शुगर कंटेंट्स नहीं होते हैं, बट कंटेन ग्लासीराइजिन, ठीक है। इसमें हमारा ग्लासीराइजिन होता है, हमारा जो मेन कंस्टिट्यूएंट है उसमें ये प्रेजेंट होता है। Pale pale chocolate brown brown colour का ये होता है। तो ये क्या करते हैं, Liquorice के साथ इसका भी एडिशन कर देते हैं, मिलावट कर देते हैं फॉर कमर्शियल कमर्शियल यूज के लिए, अपनी इनकम को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है। और हमारा रशियन Liquorice होता है Glycyrrhiza वॉर ग्लैंडुलिफेरा, इसका भी यूज करते हैं। ये पर्पलिश कलर का होता है, तो उसमें सब मिक्सअप करके अपनी कमर्शियल प्रोडक्शन में इंक्रीज लाने के लिए, ठीक है, ये लोग ये सारा यूज करते हैं। आज का हमारा प्लांट, मैं आपको इसके डायग्राम्स कुछ दिखा दे रही हूँ, आप देख पा रहे होंगे ये हमारा Liquorice का प्लांट है। आप इसकी लीव्स को, इसकी प्लांट को अच्छे से देख लीजिए, ये आपको आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करेगा।
किसी भी प्लांट का आइडेंटिफिकेशन हमको आना चाहिए कि इस प्लांट की लीव्स हैं, ये इसकी फ्रूट्स हैं, इसमें अच्छे से फ्लावरिंग नहीं हुआ है। मैं आपको दूसरे पिक्चर में दिखाऊंगी इसका फ्लावर का स्ट्रक्चर भी क्लियर। ये देख लीजिए आप, ये हमारे Liquorice का प्लांट है। ये मेनली प्लांटेशन के बाद हमको थ्री टू फाइव ईयर्स के बाद हम इसका कलेक्शन का प्रोसेस या इसमें मैचुरेशन स्टेज आने के बाद इसका स्टोलन का कलेक्शन हम लोग करते हैं। ये हमारे Liquorice का प्लांट है, आप देख पा रहे होंगे ये हमारा इसका फ्लावर है, ये हमारा फ्लावर है Liquorice का। ये हमारी Liquorice का स्टॉलिन या रूट, ठीक है, जिसका कलेक्शन करते हैं हम, और इसी की, इसी के अंदर हमारा मेन एक्टिव कंस्टिट्यूएंट ग्लाइसिराइजिन प्रेजेंट होता है, जिसमें बहुत ढेर सारी मेडिसिनल वैल्यूज होती हैं। आप देख पा रहे होंगे ये एक्सटर्नली डार्क ब्राउनिश कलर का है, डार्क येलोइश ब्राउनिश कलर का है, इंटरनली ये येलो कलर का है, ठीक है। बहुत सारी प्रिपरेशंस में, बहुत सारे आयुर्वेदिक प्रिपरेशंस में हम इसका पाउडर फॉर्म में यूज़ करते हैं। इसको पाउडर करके देन हम उसको ड्रग में, ड्रग्स में ऐड आउट करते हैं। Thank you for watching this my video and please do like and subscribe to my channel. Thank you for watching this video.